आज की वीडियो में आप देखेंगे VGH and VGL, ये VGH और VGL क्या है, क्योंकि ऐसे कई लैंग्वेज हमको देखने को मिलते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स यानी डिजिटल, जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी हाई होती जा रही है, इसमें कई ऐसे लैंग्वेज हैं जो काफ़ी डिफ़िकल्ट का सामना करना पड़ता है, जो उसके बारे में हमको नॉलेज नहीं होता। जैसे हमारे पुराने टेक्नोलॉजी थे उसमें ट्रांजिस्टर की बेस बायसिंग के लिए जो है कुछ वोल्टेज होते थे, उसकी बेस बायसिंग को देखनी पड़ती थी। इस समय जो है ये मॉसफेट है, मॉसफेट को, मॉसफेट की टेक्नोलॉजी को समझने के लिए यानी डिजिटल में सबसे अधिक अगर कोई कंपोनेंट यूज होते हैं वो मॉसफेट यूज हुए होते हैं। क्योंकि आप देख लीजिए कहीं अगर स्विच के लिए भी या स्विचिंग के लिए भी कहीं भी अगर यूज हो जा रहे हैं तो इस समय मॉसफेट और मॉसफेट के बाद अभी इधर आईजीबीटी भी जो है काफ़ी यूज होते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। लेकिन आज के टॉपिक में हम आपको VGH and VGL के बारे में बताएंगे। अगर ये रेजोल्यूशन आपको काफ़ी फीका दिख रहा हो तो इस पर आप थ्री डॉट पे क्लिक करके इसके रेजोल्यूशन को हाई कर सकते हैं, इससे आपके पिक्चर क्लियर दिखेंगे। अगर स्पीड भी अगर आपको स्लो लग रही है तो स्पीड भी फास्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो में। अब देखिए VGL और VGH है क्या। जैसे यहाँ पर देखें, हमने एक उदाहरण, जैसे ट्रांजिस्टर की बेस बायसिंग होती थी, यानी अभी भी बेस बायसिंग है, ऐसा नहीं होती थी, लेकिन टेक्नोलॉजी जैसे जैसे हमारे अपग्रेड हो रहे हैं तो मॉसफेट आ गया है। तो जैसे हमारे ट्रांजिस्टर की बेस बायसिंग होती थी उसी तरह मॉसफेट के गेट ड्राइव होती है। यानी ये जो आप देख रहे हैं VGH, B का मतलब हुआ यहाँ पे बेरी, यहाँ पे भी बेरी है और यहाँ पे बेरी है, और यहाँ पे वोल्टेज भी कह सकते हैं, यहाँ पे वोल्टेज कह सकते हैं, यानी वेरी हाई कह सकते हैं या वोल्टेज गेट कह सकते हैं। ये लैंग्वेज को समझने के लिए आपको बता रहे हैं कि इसे आप यहाँ पे वेरी लो कह सकते हैं, ये बीच में गेट हटा दीजिए, और या तो जो है आप इसे voltage gate high, voltage gate low, या वेरी हाई गेट या वेरी लो गेट, ये कैसे अभी हम आपको बताते हैं। ये सब मिला के जैसे वोल्टेज गेट के वोल्टेज को हाई, एस से मतलब हाई हुआ, और वोल्टेज गेट को लो, एल से मतलब लो हुआ। अब यहाँ पे समझें, देखिए जिस ट्रांजिस्टर की बेस बायसिंग होती थी उसी तरीके से मॉसफेट के गेट की ड्राइव होती है। और यहाँ पर देखें तो ट्रांजिस्टर को वर्क काम यानी वर्क यानी काम करने के लिए बेस को नेगेटिव और पॉजिटिव फॉरवर्ड और रिवर्स बायस सप्लाई दी जाती थी। ठीक उसी प्रकार मॉसफेट को वर्क करने यानी काम करने के लिए ऑन ऑफ ऑन ऑफ करने के लिए एक वोल्टेज की ज़रूरत होती है। यानी मॉसफेट को काम करने के लिए जो वोल्टेज की ज़रूरत होती है वहाँ पे हाई लो वोल्टेज कह सकते हैं, ऑन या ऑफ कह सकते हैं। अभी हम डिटेल आपको उसमें बताते हैं जो नीचे लिखा हुआ है। देखिए उस वोल्टेज को VGH, VGL, VGH कहा जाता है। वोल्टेज गेट लो वोल्टेज गेट हाई यानी लो और हाई गेट के वोल्टेज को, ये जैसे VGH हुआ हमारा, तो यहाँ पर देखिए वोल्टेज गेट लो, यानी यहाँ एक कैंसिल कर दीजिए तो हो गया बी जी एल, यानी ये बी जी एल हो गया, और यहाँ पे बी जी एच यानी ये वी जी एच मतलब वी जी एच हो गया। ये ये वर्ड आपको साइन वेव इन्वर्टर के ड्राइव सेक्शन में देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं कि एलईडी एलसीडी टीवी में ही ये वोल्टेज या VGH VGL होते हैं, ये आपको कई जगह मिलेंगे। अब इस समय जो भी टेक्नोलॉजी आ रही है आप वहाँ पर देखेंगे VGL VGH देखने को मिलेगा। इसे आप जान लें ये केवल एलसीडी एलईडी के लिए नहीं है। ये फेमस इसलिए हुआ है कि एलसीडी एलईडी में सबसे अधिक फॉल्ट भी इसी में आते हैं, VGL VGH, और इसी टेक्नोलॉजी पे सारी हमारी इमेज जो पिक्सल को ऑन ऑफ करते हैं इसी पे सारे डिपेंड है, क्योंकि सारे उसमें जो MOSFET यूज़ किए गए हैं टीएफटी, उसी को स्विचिंग कराने के लिए हमारे सिस्टम जो है जितने हमारे VGH, VGL, ABDD, ये सब जो है आपको एक एक करके जो है एक एक टॉपिक में हम क्लियर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे डिजिटल टेक्नोलॉजी में ऑन या ऑफ करके सारे सर्किट की डिज़ाइन की जाती है MOSFET को स्विच या स्विचिंग के रूप में। अब यहाँ पे हमने जो है इसको आपको इजी करने के लिए बताया है स्विच या स्विचिंग। स्विचिंग का मतलब हुआ कि कंटिन्यू, और स्विच का मतलब हुआ कि जब आप किसी पैनल को वोल्टेज देते हैं तो वहाँ पर देखिए ऑन ऑफ करने के लिए एक MOSFET यूज़ किया जाता है, जो बारह वोल्ट इसकी सप्लाई यानी ऑन करने के लिए जो टिकॉन या सोर्स पीसीबी पे वोल्टेज सप्लाई जाती है, वहाँ पे जो यूज किया जाता है वहाँ पे एक स्विच की तरह यूज किया जाता है। और स्विचिंग कहाँ यूज किया जाएगा? स्विचिंग का यहाँ पे यूज किया जाएगा जहाँ पे VGH और VGL का जो सर्किट डिज़ाइन होगा वहाँ पे। अब आगे जैसे जैसे उसकी डिज़ाइन होगी तो ये लैंग्वेज जब इस्तेमाल करेंगे तो उस समय हम आपको इसके बारे में बताएंगे। अब यहाँ पे देखिए डिजिटल का मतलब हुआ यस या नो, ऑन या ऑफ, हाँ या ना। ये आपको बता दें कि जैसे हमारा डिजिटल जो है वन जीरो यानी जीरो वन से डिज़ाइन किया गया है। जीरो मतलब हुआ ऑफ और वन मतलब हुआ ऑन। यही ऑन ऑफ करके जो है इसमें जो भी टेक्नोलॉजी इधर डिज़ाइन हो रही हैं ये आपको ये ऐसे लैंग्वेज देखने को मिलेंगे। हमने इसमें जो है एक डिटेल दिया है, ये जो लाइनिंग में दिया है सबसे नीचे यहाँ पे, इसको इस तरीके से समझ सकते हैं VGH VGL, on या ऑफ, ओपन या क्लोज, स्विच या स्विचिंग, यस या नो, लो या हाई, ये सारे मैंने एक निचोड़ निकाला है जो ये सब मॉसफेट के जो गेट के वोल्टेज हैं उनको ड्राइव करने के लिए जो लैंग्वेज इस्तेमाल किए जाते हैं, आप इस भाषा में इसे समझ सकते हैं जो हमने नीचे इसमें डिटेल दे दिया है। अब देखिए, जैसे हमारा यहाँ पे एल बी डी एस सिग्नल जो कि टी एक्स यानी ट्रांसमिट जो होता है सिग्नल, उसके बाद जब इन होता है तो उससे पहले एक स्विचिंग होती है। देखिए जहाँ पे एच ब्रिज इस्तेमाल किया गया है, ये देखेंगे ये मॉसफेट है, एक दो तीन चार। अब ये मॉसफेट इस प्रकार से स्विच किया जाता है, जैसे इस समय देखिए यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे पॉजिटिव। तो इस तरीके से ये इस तरीके से स्विचिंग करता है कि जब पैनल पे वोल्टेज हमारे जाते हैं एल बी डी एस के आर जी बी, तो वहाँ पर देखिए हंड्रेड ओम के दोनों पियर के, यानी एक पियर में दो वायर होते हैं, दोनों के बीच का जो रेजिस्टेंस होता है वो हंड्रेड ओम होता है। इसी हंड्रेड ओम से आप ये भी क्लियर करते हैं कि वहाँ पे सर्किट ओपन है या शॉर्ट है। तो इस तरीके से बैलेंस बनाने के लिए दोनों पियर को यहाँ पे एक स्विचिंग की जाती है, जिससे आने वाले डाटा को एक बैलेंस के रूप से सिग्नल को जो है पैनल के टिकॉन या सोर्स पीसीबी में इन करा के और उसे पैनल पे पिक्चर के रूप में, इमेज के रूप में उस पर जाके शिफ्ट हो पिक्च, मतलब पिक्सल पे, तो उसी तरीके से हमारे इमेज दिखते हैं। यानी जितने भी डाटा हैं, यानी बीच में देखिए ये एक टाइम के अनुसार ये जो है सारे डाटा रन करते हैं। जैसे हमारे वीडियो के ग्राफ होंगे उसी अनुसार इसके स्पेस कम या अधिक हो सकते हैं, लेकिन इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे एक स्विचिंग एच ब्रिज की इस्तेमाल की जाती है, जिससे हमारे बैलेंस बने रहते हैं सिग्नल के और सही से जो है हमें इमेज देखने को मिलता है। हम जैसे जैसे इसके टॉपिक को बढ़ाएंगे आपको आगे बताएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।